मैं आप लोगों के सामने एक बास शेयर करने आई हूँ जो कि पिडित ने आज वीडियो अप्लोड किया है और जिसमें ये चीज़ वो पिडित बता रहा है कि घमू ने इतनी गारे में सच्चाई है वो मैं आप लोगों के सामने रखने आई हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है आपको पूरी जानकारी होनी बहुत जरूरी है और जो चीजे पिडित बोल रहा है ये मैं आपको बता दू कि घमू एक साल पहले ये सारी चीजे बता चुकी है आज नया नहीं है पर पिडित को क्या चीजे करनी है उसको उसी चीज को नए नए ों क्या कर सकती हैं मुझे अपने घमू पर पूरा भरोसा है तो वही चीजे मैं आज आप लोगों के सामने शेर कर रही सीजे क्लिक एक टमाटर की बात है और घमू ने उस बच्ची जलाया है चिमटे से शेर कीजेगा और चैनल पर अगर नहीं आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो ची लगते हैं लाइकन शेर कीजेगा तो जो चीज पीडित बोल रहा है वो बिल्कुल जूट है सचाई क्या है यह मैं आपके साथ शेर करे हूँ एक बात मुझे बताओ आपक लगता है एक चीज पास किसी का रहता है तो यह हमारा राइट बनता है कि इस बच्चे को हम किस तरीके से अपने किस तरीकेसे संसकार देते हैं क्योंकि अगर वो बिगडता है तो हम लोगों की वज़े से बिगडता है अगर वो सुद्रेगा तो हम लोगों की वज़े से ही सुद्रेगा तो सबसे बड़ा राइट हमारा होता है अगर वो अच्छा जाता है तो भी और बुरा जाता है तो भी उनके माबाप को कोई नहीं क तो एक बात बताओं वो जो बच्ची ती जिसके बारे में पीडित इस चीज का उसकर कर रहा है तो तो इसले हैं वो जो आफर दे Living कहीं भी लाके कहीं भी रख देती जैसे उस बश्च Rule का वहां पर जिकर नजर जाती उस बश्ची की तो उसको गाकर होक्त कर्दक्रम करते है किसले डराना पड़ता है क्योंकि वह घमु के उपास किसी की जिम्मेदारी थी ठीक है अगर वह बिगड़ जाती तो उसके पेरंट्स उसको बोलते और यह सब चीजे नहीं समझ सकता है इस चीज को समझती है और वह चीजे इस चीज को भी समझती है कि अगर बच्चा बिगड़ रहा है तो मेरी मेरा ही नाम खराब होगा ना कि किसी और का तो क्या हुआ कि पहले घमुने उसको डाटा धमकाया पूर नहीं मानी फिर घमुने क्या करा उन जो समान था जो पैसे थे उनको अच्छे से रखना स्टोर करना स्टार्ट कर दिया कि सिक्यूर करके उनको रखने लगी फिर उसके बाद क्या हुआ कि भाई वो सिक्यूर करने से भी नहीं मानी तो बैड में रखे थे बैड में से जसी तैसे उसनी निकाल लिये तो जब घमुन को पता चला तो देख कि अगर हम उसको कहेंगे अगर चाहती ना कि वह बच्ची नहीं है चलो चोड़ो बिगडने तो उसके आगे और पैसा रखती उसको और इस चीज की आदर डलवाती पर जैसे मेरे दिव्या और टेजस हैं ऐसे ही वह बच्ची भी मेरी है तो यह सब चीजे हुई थी तो उसने थो डराये ना सब थो जो छब बड़ी तो फिर क्वर दर गई थी तो चिम्टा हलका सा उसके लग गया था और जुद्ध की बाति विडित वुड़ी को बुलाया था ना तो उनके पडोसियों पुलिस को बुलाया था चलो हम मानते हैं हम सारी बाते एक तरफ कर देते हैं ठीक है कि हमारी गमू ने ये चीज़े की है तो भाई गमू स्कूल में पढ़ाती है छोटे-छोटे बच्चो को पढ़ाती है तो तुम उन में से एक या दो बच्चे को हमारा वीडियो क्लिप लाके दे दो हमें शेयर कर दो कि यहां गमू उन बच्चों को मारती है लड़ती है और प्रतालित करती है उन बच्चों को तो यह सब चीजे हम समझ जाएंगे ज़ादा कुछ करने की ज़रूत नहीं है तो जो हस्बेंड के उपर डिपेंड रहते हैं अगर आपके हस्बेंड बोलेंगे कि आपको सामने वाले से बात करनी है तो आप करोगे अगर आपके हस्बेंड बोलेंगे नहीं करनी है तो आप नहीं करोगे तो जो उसकी सहेली थी ना उसके जो husband थे उनके साथ इसके पीडित के family के relation अच्छे नहीं थे घमू के relation बहुत अच्छे थे घमू वहाँ society में रहकर आई थी किसी के साथ घमू का भेदभाव नहीं था घमू का किसी के साथ ऐसी चीज़ें नहीं थी कि कोई घमू को पसंद ना करे घमू के साथ सब लोग प्र सकता है व्लॉगिंग में नैच्रल चीज़े नजर आती है फेक उसमें कुछ नहीं हो सकता है तो यहां पर इस सारी चीज़े हुई और उनके उन्होंने अब उसको पीडित उस चीज़े क्या उठाके लेकर आ रहा है कि वहां पर उसने ऐसा कर दिया है क्या बोलते हैं उसको इसने पीडित ने इन सब चीज़ों को पुलिस वालग पुलिस केस हुआ पीडित बोल रहा है कि मैंने उसको बचाया है मैंने ये सब किया है नहीं जब उनके फेरेंट्स घर आ गए थे तो उनका जो मैटर था वो क्लोस हो गया था और फिर जिस लड़की के हजबन ने पु रिलेशन था वो भी और जड़ा स्ट्रॉंग हो गया क्योंकि उन्हें पता था कि गमों ऐसा नहीं कर सकती है ये कुछ गलत फैमिया थी जिसकी वज़े से हुई थी तो ऐसा नहीं है और पुलिस टिसन की बात कि अगर फायर कटी थी केस बन रहा था तो तुम मेरे पास पी तो पुलिस टिसन में जाती है ना फोल आके हम प्रूफ के तौर पे हमें दे दो हम मान जाएंगे कि हमारी घमों ने यह क्या और मैं आगे से रियक्शन देना चोड़ दूँगी घमों के सपोर्ट में खड़ी होना चोड़ दूँगी अगर घमों अगर तुम मुझे ए तुमारी बेटी तुमसे यह चीज़े बोलती है कि पापा इस चीज़े को बंद करो कोई फायदा नहीं है तो कुछ बी इन सब चिज़ें को कोई रह Мहीं है, और घमों कल भी सही थी, आज भी सही है, और मैं कल भी घमों के साथ हूं तो मैं मिलती हूँ आपसे ऑनी एकश् पर देता है लिए वह सब भखोर सकादाइने सकते हैं